नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Satya Gharelu Nuskha में आपका बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसी इफेक्टिव रेमेडी शेयर करने वाला हूं जिसके प्रयोग से आपके जांघों के बीच में जो दाद खाज खुजली होती है बरसात के मौसम में, वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट, मेरा एक निवेदन, यदि आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में बने बेल आइकन को जरूर ऑन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये दाद खाज खुजली जो बरसात में अक्सर हुआ करती है, इससे हर कोई परेशान होता है, चाहे वो लेडीज़ हों चाहे जेंट्स। अधिकतर ये परेशानी पुरुषों में देखने के लिए मिलती है जो बरसात में अक्सर हुआ करती है। फ्रेंड्स, इसका जो मुख्य कारण होता है प्रॉपर सैनिटेशन का अभाव। यह एक फंगल इन्फेक्शन है। यह जब बरसात के मौसम में आपके जांघों के बीच में पसीना और गंदगी का जमा होता है, यानी मिट्टी और पसीना का जमा होता है, तो ये इन्फेक्शन होता है। फ्रेंड्स, इसलिए आप उस स्थान का, उस अंग का नियमित साफ सफाई कीजिए और मेरे इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए ताकि आपको इस दाद खाज खुजली से छुटकारा मिल सके। आइए शुरू करते हैं इस टिप्स को। पहले आप एक क्लीन बाउल लेंगे और इसमें जो मुख्य इंग्रेडिएंट है वह है फिटकरी। फ्रेंड्स, इस तरीके का आप फिटकरी लेंगे। ये किराना स्टोर या पंसारी की दुकान पे आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। आप फिटकरी का टुकड़ा लेंगे और इसको पीस करके अच्छे से इसका पाउडर बना लेंगे। इसके पाउडर की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। इसका पाउडर ये हमने बना करके लिया है, मात्र एक चुटकी पाउडर लेंगे, या अगर आपको ज़्यादा परेशानी है तो इसकी मात्रा आप बढ़ा भी सकते हैं। इस तरीके से लेंगे। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो आपको लेना है वह है एलोवेरा जेल। ये एलोवेरा जेल हमने पतंजलि का लिया हुआ है। आप किसी भी कंपनी का अच्छा सा एलोवेरा जेल ले सकते हैं। एलोवेरा जेल की मात्रा आप इसमें ज़्यादा नहीं, मात्र आधा चम्मच रखेंगे। और एक चीज़ आपको इसमें और ऐड करना है, वह है डिटोल का लिक्विड। डिटोल का लिक्विड इसमें ज़्यादा नहीं, आपको एक चम्मच के आसपास रखना है। अब इन चीज़ों को आपस में आप मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। मिक्स करने के बाद इसका प्रयोग आपको कैसे करना है फ्रेंड्स, आइए हम आपको बताते हैं। पहले उस अंग का, उस जगह का आप अच्छे से सफाई करेंगे। साफ करके उसे सूखे कपड़े से आप पोंछ करके सुखा लेंगे। सुखाने के बाद ये जो आपका रेमेडी तैयार है, इसको आप कॉटन के माध्यम से इस तरीके से कॉटन इसमें डीप करेंगे और जहाँ पर आपको बरसाती दाद या खुजली हुई है वहाँ पर इसको अच्छे से लगाएंगे।
लगा करके इसे कम से कम 20 मिनट ऐसे ही रहने देंगे। 20 मिनट के बाद आप इसे ठंडे पानी से धो करके साफ कर लेंगे और अच्छे तौलिए से, साफ तौलिए से उसको सुखा लेंगे। और आप जहाँ तक हो सके गीले कपड़ों का प्रयोग मत कीजिए, हमेशा अंडरवियर जो आप पहनते हैं वो सुखा करके सूखा ही पहनिए, ताकि आपके उस अंग पर मैल या पसीना का जमाव ना हो और ये परेशानी ना हो। फ्रेंड्स, आप हमेशा स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। इन कामनाओं के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए take care and bye bye friends.